सब्सक्राइब करें हमारे श्टेट मीडिया चैनल को देखिए देज बिनेज की बड़ी खबरी में ज्याओर रह्मान विद्गा मच्जिद लाठ का इमाम फटीब हुआई इस जुमा के अंडर सबसे पहले अपने नबी अलिए सलम की लाइफ पर उस्टगू ही कि हमारे मुहम्मद स्लिल्लाई लिए सलम की पूरी जिन्दगी अमन सांती और जल्म के खिलाफ थी आज भी कहीं भी किसी मुल्क में बे जल्म और सिक्म होता है तो हम उसके निंदा करते हैं और उस हुकूमत से भी कहते हैं कि उस पर सक्ते सक्ते कारवाई की जाए और ऐसे तप्ते को निकाला जाए जो ऐसे सरार्ति तपते हैं जो ऐसे उपद्दरह को करते हैं और पुरा माहॉल को खराब करते हैं और हमारे हिंदोस्तान के अनदर क्योंकि ये हमारा माधरे वतन है मादरे वथन का मतलब यह हमारी मादरे भूमी है हमारी भूमी माँ है तो ऐसे भी हम उसक्राफ़ बर्चात्ति का माहोल है उसमाहोल को भी बचाया जाए और तमाम सुवाई हकूमत से हम यह कहना चाहते हैं, अगर कहीं भी ऐसे तटवे पाये जाती हैं, जहां जो जो जुड्म करती हैं या बुराइप करती हैं, या लोगों को भलकाती हैं, उनको खोच का निकाला जाए और सक्त सक्त सदा इजाए, ताकि फिर हमारे हंदुस्तान के जो बेहतरीन हवा सांती की है अमनिकी है फिर से हमारा माहूल खराब नहीं होने पाए यही कि हम उसके निंदा करती है ऐसा होना नहीं चाहिए था और हुकूमत से हम कहते हैं कि वहां के जो सरारती तपके हैं उन्हें निकाला जाए और उनके सक्ते सक्ते खारवाई की जाए ताके फिर ऐसे दुबारा घटना ना होने पाए जी जी कि यही कि सबसे पहले अफ़वाहों पर ध्यान ना दिया जाए और अफ़वाहों से बचा जाए और सबसे पहले जो अगर कोई ऐसा काम हो रहा है तो सबसे पहले हम अपनी हकूमत के कानून की तरफ रोजू करें अगर कोई ऐसा तपका मिल रहा है सरारती तपका तो सबसे पहले खुद कानून नहात में ना लिए बलके उसे अपने परसासन के जरिया और अपने हकूमत के जरिया उसे मतनब्बा करें कि देखिए हमारा कानून है उसके मताबिक हमें चलाएगे दिपाउली पर हम तमाम हिंदोस्तान वाक्षिनों से यह अपिल करती है कि हमारे मुल्क के लिए अपनी पूजा में अपनी अबादत में इस अमने के भलाई और हमारे वतन के भलाई और तरक्षि के लिए अपना वगवान से परातना करें कि हम सब को इस हिंदुस्तान के साथ साथ में रहने और साथ में अपनी जिन्दगी बसर करने और साथ साथ हिंदुस्तान की तरकी की तरफ हम सब को बढ़ने की तव्फिक हो